तो सबसे पहले तो गैच यहां पर आपनों मेरे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साइड में आपनों को घंटी का बटन देखे देगा आपनों इसी पर क्लिक कर देना और ओल पर सेट कर देना ताकि आने वाला वीडियो ना आप सबी लों के लिए जल से जल मिल सके तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो मायो टिकनिकल बिनीत और इंडिया में जितने सारे नयने फोन लोंचेस होते हैं उसी के बारे में वीडियो बनाता हूँ और आज की इस वीडियो में आप सबी लों के लिए सामी कमपनी का एक नया स्मार्टपून लेकर आ चुका हूँ इस पून का नाम है दोस्तों सामी 12 आई यहां पे आप लोंग ध्याद दिना कि सामी 12 अलग होता है और सामी 12 आई अलग होता है दोनों के अंदर में अलग-अलग फीचर देखने को मिलने वाला है आज की इस वीडियो में आप सबी लोंग के साथ इनके अंदर में कैसे क्वालिटी देखने को मिलने वाला है सब कुछ आप सबी लोग के साथ मैं सेयर करने वाला हूँ सो दोस्तो या वीडियो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेन होने वाला है आप सबी लोग नए हो मेरे चैनल पर तो नेचे में एक छोटा सा रेड कलर का बटन दिखे दिगा आप सबी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को वाल लाइक कर देना चलिए गैच वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तो बात करूँगा इस फोन का सबसे पहला फीचर जो कि गैच OS के बारे में ओपरेटिंग सिस्टम के बारे में इस फोन के अंदर में आप सबी लोग को Android V11 भर्जन देखने को मिलेगा जो कि गैच अभी न नए फोन के अंदर में से एक अच्छा क्वालिटी रखा जा रहे है और साथ में इनकी वजन की बात करेंगे न तो या दोस्तो आप सब लोग को 207 ग्रम पर देखने को मिलने वाला है दोस्तो यहाँ पर आपके अच्छान देना बात करते ही इनका डिस्पिले फीचर की बारे में इसके अंदर में इनकी साच की बात करेंगे तो 6 इंटू 7ी1 इंचेस का देखने को मिलेगा और 1 TB मतलब टेरा गयर्ट ने इसके अंदर में 10-80 से लेकर 2400 पिक्सल का रिजोलेसा को अवेलबल कर दिया है दोस्तों कोन के अंदर में सबसे में फीचर होता है कैमरा सेटर गैच यहाँ पे आप लोग ध्यांदना इसके अंदर में तोटल कैमराज की बात करेंगे तो फोर देखनों को मिलेगा जो कि इनका सिलफी कैमरा 1 है और इनके बैक सेट में 3 कैमरा है चले बात करते हैं इनका ओल कैमरा का ना quality के बारे में मेगापिक्सल के बारे में गैच यहाँ पे आप लोग ध्यांदना इनके बैक सेट का जो main कैमरा होता है ना primary कैमरा इनकी quality की बात करेंगे तो आप सभी लुग को 15MP का 50MP का देखने को मिलेगा और इसके नीचे में 2 छोटे camera देखने को मिलेगा जिनमें से पहला के अंदर में आप सभी लुग को 13MP का देखने को मिलने वाला है जो की ultra white angle camera और इसके नीचे में एक छोटा camera है इनकी quality की बात करेंगे ना तो आप से भी लुग को सिर्फ या 2MP का देखने को मिलने वाला है दोस्तो इस phone के अंदर में selfie camera की quality को थोड़ा सा अधिक कर दिया है नहीं तो दूसरा phone की अंदर में 16MP का देखने को मिलता है लिकिन गेच इस phone के अंदर में 32MP का इनका सामने वाला selfie camera की quality को अवेलबल कर दिया है दोस्तो फोकस करना बात करूँगा इस phone का memory feature के बार में इस phone के अंदर में 6GB RAM देखने को मिलने वाला है और 108GB इनका internal storage को अवेलबल कर दिया है आप सब लोना 2-4 game online game असानी से खेल सकते हो थोड़ा सा दोस्तो बात करके इस phone का general picture के बारे में इस phone के अंदर में आप सब लोना double sim card, nano sim card आप लोग यूज कर सकते हो एक best speaker देखने को मिलेगा पैटा लोग, face lock और fingerprint भी कर सकते हो और खास बात इसके अंदर में GPS का option को yes कर दिया है आप सब लोग को सच बताओ ना, तो अभी ना, जितने सारे नए ने phone के अंदर में GPS का option को yes कर दे रहा है बैटरी power, phone के अंदर में सबसे important feature होता है इसके अंदर में आप सब लोग को 5000 image का एक बढ़िया सा best battery देखने को मिलेगा और सबसे खास बात ना, इस phone के अंदर में 80 watt का first charging available कर दिया है गैच यहाँ पे आप लोग फोकस करना, आप सब लोग को मैं हकीकत बताओ ना तो दूसरा phone के अंदर में 60 watt का, 33 watt का first charging देखने को मिलता है लिकिन गैच इस phone के अंदर में 80 watt का available कर दिया है दोस्तो आई होग कि आप सब लोग को या सामी कमपनी का नया smartphone सामी 12th Eye का all features अच्छे समद में आगया होगा तो गैच मैं इंडिया में जितने सारे नया smartphone launches होते हैं उसे के बारे में वीडियोस बनाता हूँ और भी आप सब लोग को ना, नया ने पॉन का notification चाहिए ना तो यार आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को आग लाइक कर देना चली गैच मिलता हूँ से के वीडियोस में तब तक के लिए जय ही